हम जिस भी बर्तन में रोज़ाना पानी का इस्तेमाल करते हैं उसमें इस प्रकार के देखिए खारे दाग पड़ जाते हैं जो बहुत कठोर होते हैं और एक पपड़ी के रूप में जमा हो जाते हैं और इनको हटाना बहुत कठिन होता है। और चारों तरफ देखिए, चाहे आप बाल्टी हो पानी की या पानी का ड्रम हो या स्टील के बर्तन हो, जिसमें भी आप पानी लेते हैं उसमें काफ़ी मात्रा में ये दाग पड़ जाते हैं। ये देखिए प्लास्टिक के ढक्कन में भी ये दाग कितने भद्दे लग रहे हैं और पानी पीने में भी हमें बहुत ही ख़राब लगता है ऐसे दाग वाले चीज़ों में पानी पीने में। नलों में भी देखिए इस प्रकार के देखिए पानी के दाग काफ़ी मात्रा में पड़ गए हैं और जिनको हटाना बहुत कठिन होता है और ये देखने में भी काफ़ी ख़राब लगते हैं। ये देखिए आप देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा दाग पड़ गए हैं नलों में। ये स्टील के नल हैं। स्टील के किसी भी चीज़ों में अगर आप पानी रखते हैं तो इस प्रकार के भद्दे दाग पड़ ही जाते हैं। तो चलिए अब इसको हम साफ़ करने का आपको तरीका बताते हैं। हमने देखिए साफ़ कर लिया है इसको। अब देखिए पहले थर्मस में, अब थर्मस में कितना अंतर आप लोग देख रहे हैं। ये बिल्कुल चमक रहा है, बिल्कुल नए थर्मस की तरह। और हमने इसको बहुत बढ़िया से देखिए, आप देखिए कितना बढ़िया सारे दाग जो पानी के धब्बे थे वो सारे हट चुके हैं और ये काफ़ी साफ़ सुथरा हो गया। और इसमें देखिए काले दाग भी नहीं पड़े हैं, धब्बे भी नहीं पड़े हैं। हमारा यूज़ करने का ये ढक्कन भी काफ़ी क्लीन हो गया है। आप लोग देख रहे हैं कितना बढ़िया साफ़ हो गया है। देखिए इसमें जो पानी के दाग लगे हुए थे साइड में और जहाँ पर इसकी चूड़ियाँ हैं वहाँ पर भी काफ़ी दाग थे, तो ये काफ़ी साफ़ हो। चलिए हम इसको आपको क्लीन करने के बताते हैं तरीका। तो हमने देखिए ये सैनी फ्रेश ले लिया है। आपको हार्पिक का इस्तेमाल नहीं करना है। ये बहुत आसानी से और बहुत जल्दी ये पाँच मिनट में ही बिना किसी मेहनत के आपके जो पानी के भद्दे दाग हैं, पूरी एक लेयर जो जमी हुई होती है जो किसी भी चीज़ से नहीं छूट सकती है, इसको आपको डाल के पाँच मिनट के लिए रख कर छोड़ देना है। और इसको इस तरह के जो बॉटल साफ़ करने वाले ब्रश से उसे चारों तरफ आपको इस प्रकार से फैला करके छोड़ देना है, जिससे कि वो पाँच मिनट में जो उसकी जो परत होती है वो लूज़ हो जाती है, सॉफ्ट हो जाती है। तो अब हमको ब्रश को अच्छी प्रकार से घुमा कर के साफ़ कर लेना है। तो आपको ये सब करते समय हाथ में ग्लव्स ज़रूर पहन लेना है, क्योंकि आपको इससे हाथों में एलर्जी हो सकती है जिसकी सेंसिटिव स्किन है। मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप लोग बिना ग्लव्स के इसका इस्तेमाल ना करें। तो देखिए हमने चारों तरफ अच्छी प्रकार से लगा दिया है सैनी फ्रेश को। ये बहुत हल्का होता है, बहुत हार्ड नहीं होता है, ना ही आपके इसमें स्टील के कोई भी बर्तन काले पड़ते हैं, ना कोई नुकसान होता है। तो मैं अपने किचन के जो हार्ड वाटर है उसको साफ़ करने के लिए एक जो डिब्बा लेती हूँ वो अपने किचन में ही रखती हूँ, उसका इस्तेमाल करती हूँ नलों को साफ़ करने के लिए। तो देखिए ये दीवार पर भी पानी के बहुत ज़िद्दी दाग हो गए हैं, ये किसी चीज़ से भी नहीं हटते हैं। आप किसी से भी साफ़ करिए ये बिल्कुल नहीं हटते हैं। ये टाइल्स में हमने इसका इस्तेमाल किया हुआ है।
तो हमने इसको फैला देना है। जो ग्रीन हमारी बर्तन धोने का जो पट्टी होती है, ग्रीन पट्टी, ये देखिए आप सभी के घरों में ये मिल जाती है ईज़िली। इससे आपको इनको फैला करके इसको भी दस मिनट के लिए छोड़ देना है। ये देखिए कितनी बढ़िया हम हमने पहले आधा इसको साफ़ कर चुका है, थोड़ा सा आपको दिखाने के लिए हमने पोर्शन में लगाया हुआ है। ये देखिए इसको अच्छी प्रकार से हमने फैला लिया है और फैला करके इसको छोड़िए ज़रूर, जिससे कि ये जो इसका रिएक्शन है उससे ये बढ़िया साफ़ हो जाए और दाग हैं वो हट जाएं आसानी से। आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और दाग भी आसानी से निकल जाएंगे। और इसमें क्या होता है कि आपका पत्थर भी नहीं ख़राब होता है। ये जो टाइल्स लगी हुई हैं, ये तो मेरी ग्रेनाइट की लगी हुई है, उसमें भी इसका कोई नुकसान नहीं होता है। तो हमने देखिए इसको रगड़ लिया है और पानी से आपको धो देना है। तो इस प्रकार से आपको अपनी पट्टी पर इसको डाल लेना है, अच्छी प्रकार से फैला लेना है इसको। और अब हम नलों को साफ़ करना आपको बताएंगे। ये हमारे स्टील के नल हैं, इसको हमने देखिए काफ़ी गंदे हो चुके हैं, इसमें पूरी लेयर जम चुकी है, एक पूरे पानी की जो खार होता है वो पूरा जमा हुआ है इसमें। हमको इसको अच्छी प्रकार से देखिए रगड़ लेना है। और मैं बता दूं ये बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होती है। देखिए आप देख रहे हैं मैं आपके सामने ही अपने हाथों से इसको किस प्रकार से चारों तरफ हमने नल के इसको लगा दिया है। ये देखिए, और लगाते लगाते ही देखिए काफ़ी चमक आ गई है नल में। तो बहुत जल्दी और फटाफट ये साफ़ कर देता है नल को। ये देखिए अब हम इसको रगड़ लेते हैं। आप पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे तो और जल्दी ये क्लीन कर देगा, जो पानी के दागों को है ये हटा देगा ये आपका। ये देखिए जहाँ पर ज़्यादा दाग है आप दोबारा भी वहाँ पर थोड़ा सा ले सकते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी मोटी परत जम जाती है। तो ये देखिए अब हमने इसको लगा लिया है और पानी से हम धो रहे हैं इसको। ये देखिए कितना बढ़िया चमक रहा है, बिल्कुल नए नल की तरह हो गया है, बिल्कुल नए की तरह ये चमकने लगा है। ये देखिए, और इससे आपके नल काले भी नहीं पड़ेंगे, क्योंकि बहुत जगह मैंने देखा है कि लोग हार्ड उसका इस्तेमाल करते हैं, जो भी एसिड वगैरह, उससे नल को काले पड़ने का डर रहता है। लेकिन सैनी फ्रेश वाला जो आप जो है ये टॉयलेट क्लीनर यूज़ करेंगे तो इसमें कोई भी बर्तन आपका जो पानी रखते हैं आप बर्तन में स्टील के मटके रखते हैं स्टील के, उन सबको आप बहुत ही आसानी से फटाफट इसको साफ़ कर सकते हैं। और उसके बाद जो आपके बर्तन हैं उसको आप गर्म पानी से और जो आप जिससे बर्तन धोते हैं विम बार वगैरह से अच्छे से एक बार ज़रूर क्लीन कर लीजिए। अगर कहीं आपको दाग धब्बे नज़र आते हैं तो आप थोड़ा सा इसका इस्तेमाल दोबारा से उसी स्थान पर इसको लगा लीजिए। ये देखिए, और थोड़ी देर के लिए आप इसको छोड़ दीजिए।
और ग्रीन पट्टी से दोबारा रगड़ देंगे तो वो जो छोटे छोटे जो दाग धब्बे हैं वो भी बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएंगे। इसी प्रकार से आप बाथरूम की टाइल्स, बाथरूम के नल, शॉवर और जो बेसिन के नल होते हैं उन सबको इस तरह से आप लोग क्लीन कर सकते हैं। तो आप लोग भी इस तरीके से अपने बाथरूम के नलों को, टाइल्स को और अपने जो स्टील के बर्तन उनको साफ़ करके हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं कि आपने इसका इस्तेमाल कैसा किया और आपके बर्तन और आपके नल किस प्रकार से चमके। तो आपको मेरी ये विधि कैसी लगी तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं और अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.